असलाम लेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, और अल्लाद से दौा करती हूँ कि आप लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, तो आज है फ्राइडे, और मैं अभी सुबा को अपने हस्बेंड के लिए कपरे प्रेस कर रही हूँ, क्योंकि व अब भी पी लिए, और उनके जाने के बाद मेरी सबसे पहले ही कोशिश होती है कि मैं अपना बेट समेट हूँ, क्योंकि मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता इस तरह से बिखरा हूँ बेट, और मैं सबसे पहले मेरी कोशिश होती है, कि जितनी भी चीज़ें बेट प मेरे हजबन बहुत लेट आ रहे हैं, जिसकी वज़े से मैं टेलर के पास नहीं जा सक रही है, तो आज रात को मैं देखूंगी कि अगर मैं चली गई तो ठीक है, अदरवाइस कल सेटरेड़े है, तो कल तो मैं जरूर ही जाऊंगी, क्योंकि मैंने एद के भी कपड़े देन तो आप लोक क्या करते हैं सबसे पहले उनके जाने के बाद, और आज चाय के साथ मेरा कुछ भी लेने को दिल नहीं चाह रहा है, मैं सिंपल चाय के साथ जो है, एक दो बिसकिट्स ले लोंगी, एक दो बिसकिट्स मैं अपने लिए रखे हुमें और यह में लेके आई थी ग्रॉसरी में, तो काफी अच्छे लगते हैं मुझे, और एक दो लेलो तो हेवी भी होते हैं, तो काफी होते हैं, तो मैं बस अभी एक दो बिसकिट्स लोंगी, उसके बाद जो है, यह जितने डेकुरेशन्स वगएरा मेरे पास पड़े थे, उनको भी मैंने आज वाश कर दूप कभी कुछ पता नहीं चल रहा, कभी आ रही है, कभी नहीं आ रही है, तो मैंने यह बेलें उतार ली हैं, और इनको मैं सर्फ वाले पानी में डिप कर रही हूं, इसके साथ यह दूसरे भी रख रही हूं, और इससे पहले मैंने गाड़ी सारी साफ किये, उसके मैट् वे से थोलिया करूँ नियों चैनल यह दोलिया करूँ क्योंकि मैंने डबल मैट्स रखे में तो उपर वाले मैट्स पार जल दी आ जाती है मैंने त Buddhas करके बें करकिirmाय में कररना Ummu i wanna make 63 नहीं यहांकला ही है c deconstम चुकाल उसके बाद जो है अज डीघुस्ति रखा तो कि इसके बाद पृ मैंने डॉस्टिंग वगरा भी सारी कर दी हैं क्योंके सेटर्डày संडेश वह गैस्ट नग्राभी आजाते हरें वहर के काम और मेड मेरी जो है वो आ गई है सारे बरतन वगरा वाश हो गए है सफाई भी सारी हो गई है और यजा भाई बाहर की सारी वाश करेगी और वाश रूम में जो है मैं इसको खुदी क्लीनर डाल के देती हूँ क्यूंकि अगर वगो खुट डाले तो दो दिन में बड़ी बोटल भी खत्म कर लेती है और साफ भी सही चेमला होता और ये ड्राय हो गई थी बारिश भी स्टार्ट हो गई थी तो मैंने इसको उतार दिया है और मैं इसको यहां पे लगाती हूं ड्रेसिंग टेबल के साथ ही क्यूंके बैटके बिलकुल सामने है जब आपकी नजर जाती है तो बहुत अच्छा लगता है तो इसलिए मैं कोशिश करती हूं किस तरह के चीजें बिलकुल सामने हैंक करूं ताकि मेरी नजर उस पर पढ़ती रहे जी बस काम वगरा सब हो गया है और सुबह मैंने नाश्ता नहीं किया था तो मैं अपने लिए छोटी सी रोटी बना रही हूं और राध जो मैंने वह भुष को अच्छा लगता था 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 किम्कि मुझे काफी अच्छा लगता है तो मैंने सोचा था कि मैं रोटी के साथ नाश्ते में ले लूगी बट आज नाश्ता में नहीं कर सकी तो इस वरज़े से जो है मैं अभी ले रही हूं और ये बिल्कुछ मैंने रोटी बिनाई है सीडी साइस की होगी जो एक वाटर प्लेट होती है और आज मेरा बहुत दिल चाहर है कि मैं इसको ऊपर रखके खाऊं अंडे को रोटी के ऊपर रखके खाऊं मेरी अम्मी इस तरह सब्जी खाती है और मजो बहुत अच्छी लगती है तो बस मैं अभ अब जाए और यहां पे जो है मैं डस्टिंग कर रही हूँ अपने इस रोम की आप देखें बहुत जादा डस्ट आजाती है क्योंकि यह रूम जो है बाहर की तरफ है तो मैं एक दिन भी डस्टिंग ना करूँ एक दो दिन तो इतनी जादा डस्ट आजाती है और इसके लिए जो है मैं ग्लास क्लीनर से सारा ग्लास साफ कर रही हूँ और जितना भी क्लीनर और वुड दोनों यूस करूँ डस्टिंग के वक्त और शीट जो है उपर वाली यह मैं वाश नहीं कर रही हूँ क्योंकि बाहर बादल है इसने ड्राइ भी नहीं होना तो इसलिए मैं इसको ऐसे कप्रे से जो है साफ करके इसको भी मैं यहां पे पहला दूंगी कि अधिया जो है वो मैंने वाल पे हैंक किया हूँ था पहले बट यूस भी लगाने के लिए काफी जादा उसको उतारना पड़ता था तो लूज हो गई तो इस वज़े से मैंने जो है इसको टेबल पर रख दिया है और जगा काफी कम है तो मैं लेडी की प्रॉपर टेबल यहां पर नहीं रख रही हूँ तो इस वज़े से मैंने छोटी टेबल पर रखा हुए और यह भी अगेन बिल्कुल ही विंडोज है और दोर है तो काफी डस्ट आ जाती है तो मैं इसको भी ग्लास क्लीनर से और वुड क्लीनर से इसको साफ करती हूँ वुड पॉलिश पू जाती है तो इसको मैं इतना ज्यादा डिटेल में नहीं करी क्यूंके कल मैंने डस्टिंग की थी सारी तो मैं इनको थोड़ा से जो ही क्लीन करी हूँ इनको मैं इसको मैं इसको मैं नमास पढ़िया अज जुम्य की और जुम्हा की नमास पढ़ने के बाद अब चार बज रहे हैं और मुझे बूख लग रही थी क्योंके काफी काम बवगर हो करती रही मैं तो अभी मैं यह बना रही हूँ अपने स्नैक बना रही हूँ मैंने सिंपल एपल को जो है वो कट कर लिया है और इसमें तू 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 त्री टेबल स्पून जो है मैं योगर्ट डाल रही हूँ और यह मैं पहले वी लॉग में भी दिखाया था जो बहुत अच्छा लगता है तो मैं इसलिए डालती हूँ इसके ओपर चार्ट मसाला डाल कोई भी ड्राइफ फूट पड़ा है थोड़ा सा वो डाल लेती हूँ और इसके साथ जो है मैं अलसी के जो बीज है उसका पाउडर बना के रखती हूँ वो भी मैं डाल लेती हूँ बहुत हेल्दी है इसके बहुत बेनेफिट्स है तो इसको मैं लेती हूँ और इसके तो मैंने चोटे बाल में लिया था थोड़ा गूद्ने के लिए के लिए स्थाइबध स्थाइब भाई जिया हैं जी तो इस वकप बेच रहे हैं शाम के छे और मैं बनाने लगी हुच जाए और आज मैं भुछ थख गई और बहुत जादा काओ जादा काओ क्वेदा गए हैं मैंने घर के क्योंकि सेटरडे जो है कल सेटरडे है और सेटरडे संड़े अरड़ी जो है बहुत काम होते हैं बाहर के भी आना जाना तो इस पज़े से जो है मैं आज घर के काम काफी सारे की है और मैं इतनी थक गई इतनी ज्यादा और मज़े की बात क्या हुई अभी थोड़ी दिर पहले आप लोग उने पता है मेरा विलॉग देखा होगा क कि नहीं लास सेटर्डे का था इधिंक है संडे का था तो उसमें जो है हम लोग गए थे यहां पर एक रेस्टोरेंट ओपन वा था तो उस पर आफ था कुछ तो हम दोनों गए थे मैं और मेरे हज़बन तो अभी क्या हुआ कि मुझे जो है वहां से उनका रिस्पॉंस आया कि मैंने 2,000 के वाउचर विन किया है और मैं इतनी खुश हूई इतनी खुश होई कि मेरी जितनी भी थकावट थी वो सारी जो है बिलकुल ही खतम हो गई क्योंकि आप खुद खाते हो या खुद जाते हो बट जो एक विन करने का मज़ा होता है जो आप कुछ विन करते हो उ जो है उठी हूँ और काफी मुझे खुशी हो रही है उनने मुझे वन वीक की विलेडिटी कही है कि वन वीक में आप किसी टाइम भी अवेल कर सकते हैं तो मैं इंशालला ताला देखें शायद वीकेंड पे चली जाओं तो मैं आप लोगों से जरूर शेयर करूंगी और अ चारी थी अभी और मुझे बहुत खुशी हो रही है बहुत खुशी हो रही है तो आप लग भी मुझे बताईएगा ऐसा कुछ विन किया अपने मैंने कुछ कुछ महीने पहले दो-तीन महीने पहले एक और विन किया था है मैं मालम रोड पे एक कैकेफे है बहूत फेमस कैकेफे है तो वहाँ पERS ही उल्हाई किया बहुत ही वहाँ पे हम ने एंजॉाई किया बहुत मज़ा आया मेरे हसाबन गह visions गह थे झाल झाल ग जाल जाए ता लुल आधर भी जह दोनों बॉटल्स में फिल कर दिया है और इंको मैं देंको वाश्च नहीं कर रही क्योंकि मैं उनको बी किया था लास्ट ताइम तो भी मैं इंको सीर्च घल जब या अधर गो निवह एंको आपकी आपछेशन जाएं चाहिस्ट अने तो बहुत पसंद रहें कि बहुत जयाँ, मैं भसके बना के हमार चूरी के भांस में साहँ मैं बहुत खाती हूं बट आज कल मैंने थोड़ा सा बरसाथ की वज़े से कम किया हूँ है खीरे और यह चीज़ें जो कुकंबर होते हैं मैं थोड़ा सा कम ले रही थी लेकिन अब जो है मैं ले आई हूं मेरा काफी दिल चाह रहा था बट मैंने थोड़ी क्वांटिटी में लिया है और पस्ता और गारा के लिए मैं थोड़ी सी गाजन और शिमला मिर्च भी लिया यह इनका मैं बनाऊंगी और जी यह हमारी चूरी बन गई है और हम अभी खाना खा रहे हैं उसके साथ मैंने आज सेलड बनाया काफी दिनों के बाद तो गाज यह थी मेरी आज की वीडियो अगर आपको पसंद आयो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए यह बिल्कुल फ्री है और अपना बहुत ख्याल रखेगा थैंक यू सो मच फर वाचिंग अला हाफिज